22 जनवरी को भगवान श्री राम की प्राण प्रतिष्ठा अयोध्या में होने वाली है। उसको लेकर ताज नगरी Agra में 22 जनवरी को जमकर आतिशबाजी भी होने वाली है, क्योंकि 22 जनवरी को लोग दीपावली मनाएंगे और उसके लिए प्रशासन ने तैयारी कर ली है। Agra कमिश्नरेट ने पुलिस प्रशासन और फायर डिपार्टमेंट ने बैठकर अस्थायी रूप से आतिशबाजी की दुकान अलाउड कर दी है। हम आपको दिखाएंगे कि ये जीआईसी ग्राउंड है। इसी जीआईसी ग्राउंड में तीन दिन के लिए आतिशबाजी की दुकानें लगेंगी। यहाँ पर आवेदन मांगे गए थे, बासठ दुकानदारों के आवेदन आए थे, जिसमें लॉटरी के माध्यम से दस दुकानदारों को यहाँ पर जगह है वो आवंटित कर दी गई है। यानी शहर के ताजनगरी के लोग हैं वो आतिशबाजी खरीद सकते हैं। दस दुकानों को यहाँ चिन्हित कर दिया गया है। आज से शाम से दुकानें लगना शुरू हो जाएंगे और निश्चित तौर पर जिस तरीके से आज जो दीपावली का माहौल होगा वो बाईस तारीख को देखने को मिलेगा। प्रशासन भी इसको हर्षोल्लास के साथ मनाना चाहता है, क्योंकि जिस तरीके से मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम की प्राण प्रतिष्ठा बाईस जनवरी को होनी है, उसको लेकर सारी तैयारियां कर ली गई हैं। तो आतिशबाजी होना भी लाजमी है, क्योंकि दीपावली के बाद अब बाईस तारीख को पुनः दोबारा से दीपावली बने, उसको लेकर प्रशासन ने आतिशबाजी की की दुकानों को यहाँ पर अस्थायी रूप से आवंटित किया है और निश्चित तौर पर यहाँ पर आतिशबाजी खरीद कर लोग अपने घरों पर आतिशबाजी कर सकते हैं और भगवान श्री राम की जो प्राण प्रतिष्ठा है उसको दीपावली के रूप में मना सकते हैं। कैमरा पर्सन राहुल वर्मा के साथ मैं मनोज चार, इंडिया न्यूज़ Agra.
अंतिम दुकान के लिए आ जाए कोई कोई भी आ जाए।
सुरेश राठौर पुत्र कुंवरपाल। सुरेश राठौर।
देखिए, ये तीन दिवसीय आतिशबाजी के अस्थायी लाइसेंस निर्गत किए जा रहे हैं मेरे कार्यालय से और इस संबंध में मुख्य अग्निशमन अधिकारी Agra से आख्या प्राप्त की गई तो जीआईसी ग्राउंड को चिन्हित करके वहाँ पर दस दुकानों को दस दुकानों के चलाए जाने की संस्तुति की गई थी और आवेदन मांगे गए थे समाचार पत्रों के माध्यम से तो लगभग बासठ आवेदकों ने अप्लाई किया था और आज उसी की लॉटरी के माध्यम से दस लोगों को चिन्हित किया गया है और उनको लाइसेंस निर्गत किए जाएंगे। अगले तीन दिनों तक ये जीआईसी ग्राउंड पर नियमानुसार अपनी दुकान चला सकते हैं और आतिशबाजियों का क्रय विक्रय कर सकते हैं।
बाईस जनवरी एक ऐतिहासिक दिन है, क्योंकि जिस दिन भगवान श्री राम की अयोध्या में प्राण प्रतिष्ठा होनी है, उसको लेकर ताजनगरी Agra में भी तैयारी कर ली गई है। लगातार दीपावली जैसा माहौल हो उसके लिए आतिशबाजी की भी यहाँ व्यवस्था की गई है। Agra पुलिस कमिश्नरेट और अग्निशमन विभाग ने बैठक कर आतिशबाजी की दस दुकान अस्थायी रूप से यहाँ लगाने के निर्देश दिए हैं। जिस तरीके से पहले आवेदन मांगे गए थे, बासठ दुकानदारों ने आवेदन किया था, जिसमें से दस दुकानदारों को चयनित कर यहाँ पर अस्थायी दुकान लगाने के निर्देश दिए गए हैं। ये पूरी दुकानें जीआईसी ग्राउंड पर लगाई जाएंगी। यहाँ पर अग्निशमन विभाग के साथ ही प्रशासनिक अधिकारियों की देखरेख में ये पूरी दुकानें लगाई जाएंगी। हम आपसे उन दुकानदारों से बात करेंगे जिनकी दुकान यहाँ इसमें चयनित हुई है। क्या नाम है आपका?
मेरा नाम शैलेंद्र तोमर है।
शैलेंद्र जी, आपकी दुकान चयनित हुई है, पहले दीपावली के समय हुई होगी, अब दोबारा से बाईस तारीख को दीपावली होनी है, कैसा माहौल लग रहा है, किस तरीके की खुशी आप?
नहीं, बढ़िया खुशी हो रही है और अच्छा लग रहा है कि इस बार हमारे दोबारा से दीपावली मनाई जा रही है और इतना अच्छा लग रहा है कि बहुत राम मंदिर बनना है, पाँच सौ वर्ष बाद बाद हमारी मनोकामना पूरी हो रही है।
तो ये कब से आप दुकान यहाँ लगाना सजाना शुरू कर देंगे, कितने दिन के लिए आपको लाइसेंस दिया गया?
हमें बीस इक्कीस बाईस तीन दिन का लाइसेंस दिया गया है और हम तीन दिन दुकान लगाएंगे।
तो कितनी दुकानों में किस तरीके के आप पटाखे बेचेंगे, किस तरीके की आतिशबाजी बेचेंगे?
हम हर्तिक पटाखे बेचेंगे, ग्रीन पटाखे बेचेंगे और सभी पटाखों का यहाँ बेचेंगे, स्काई शॉट वगैरह जो भी जितने भी पटाखे हैं सब प्रकार के पटाखे बेचे जाएंगे।
आप किस तरीके से यहाँ आपको निर्देश दिया गया है प्रशासन की तरफ से, पुलिस प्रशासन की तरफ से कि कैसे दुकान लगानी है, उसमें कौन कौन से पटाखे आपको रखने हैं, क्या?
ओनली ग्रीन पटाखे।
उसमें ग्रीन पटाखे रहेंगे और दुकानों के बीच में जो दूरी रहेगी वो दस फीट रहेगी, जिससे कि कोई जनहानि ना हो। और ये बहुत शुभ अवसर है बाईस तारीख हमारे लिए बहुत ज़्यादा, और हमें बड़ी खुशी है कि इसे फिर से एक दीपावली के उत्सव में मनाया जा रहा है और हमें इतनी उत्साह से इस दिन का बड़ी बेसब्री से इसका इंतज़ार कर रहे थे हम, और हमें ऐसा लग रहा है कि ये दीपावली से बड़ा उत्सव है।
बड़ी खुशी
तो आप मान सकते हैं कि पहले दीपावली के दिन आपकी दुकानें लगती थी, अब बाईस तारीख को दुकानें आवंटित।
हमें ऐसा लग रहा है कि हर वर्ष हमें इसको 22 तारीख को, 22 जनवरी को हमें दूसरी दीपावली के तौर पे मनाया जाए।
रूप में बनाया जाए
देखा जा रहा है कि पटाखों में सीता गीता एक पटाखा चलता था जो हम लोग जानते थे, क्या वो यहाँ देखने को मिलेगा?
बिल्कुल मिलेगा।
तो किस तरीके के आपको निर्देश दिए गए हैं दुकान लगाने के, क्या क्या आपको पालन करना है?
दुकान के जैसे दिवाली पे पालन होते हैं ऐसे ही पालन होंगे।
तीन दिन के लिए आपको अस्थायी लाइसेंस दिया गया।
हाँ जी।
तो आप सभी दुकानदार हैं जो यहाँ पर दुकानें लगाएंगे, और कब से कब से आप यहाँ दुकानें लगाएंगे?
और भी दुकानदार हैं जो जी कल से कल से दुकान लगेगी।
कल से।
तो कितनी खुशी आपको लग रही है कि बाईस तारीख को?
जी हमें तो ऐसा लग रहा है जैसे कि हम उसको जाहिर नहीं कर सकते उस खुशी को। सीधे सीधे तौर पे हमें ऐसा लग रहा है कि जैसे कि वास्तव में ही भगवान श्री राम हमारे स्थापित हो रहे हैं। तो हमें तो यहाँ होना ही नहीं चाहिए, हमें तो सीधे वहीं उनके चरणों में होना चाहिए।
क्या लगता है ताज नगरी में आप जमकर आतिशबाजी बाईस तारीख को?
बिल्कुल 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 बिल्कुल।
मुझे इतना लगता है कि इस बार दीपावली से ज़्यादा दीपावली होगी, पटाखे चलाए जाएंगे।
पटाखे उससे भी ज़्यादा फोड़े जाएंगे मुझे हमें।
तो आपको व्यवसाय भी मिल रहा है और भगवान श्री राम की खुशी।
हमें व्यवसाय मतलब है, हमको ये सबसे बड़ी खुशी हो रही है कि रामलला हमारे दोबारा से मंदिर बनना है, सबसे बड़ा उत्साह हमारा यही है। और।
और कुछ नहीं है।
तो बिल्कुल आप ये दुकानदार थे, इनका साफ तौर पर कहना है कि तीन दिन के लिए इनको अस्थायी रूप से यहाँ आतिशबाजी की दुकानें लगाने के निर्देश प्राप्त हुए हैं। प्रोटोकॉल का पालन ये पूरी तरह करेंगे। निश्चित तौर पर जिस तरीके से इनका साफ कहना है कि दीपावली अभी निकल कर गई है, उसके बाद 22 तारीख को दीपावली जैसा माहौल ताजनगरी में देखा जाएगा, क्योंकि भगवान श्री राम की जो प्राण प्रतिष्ठा है वो अयोध्या में होनी है। तो हर साल दो बार दीपावली मनाने का भी यहाँ सभी लोग अनुरोध कर रहे हैं। तो कह सकते हैं एक खुशी का माहौल ताजनगरी Agra में देखा जा सकता है, चाहे वो हर वर्ग का कोई भी वर्ग का व्यक्ति हो, वो भगवान श्री राम की जो प्राण प्रतिष्ठा है उसको लेकर बेहद खुश नजर आ रहा है। कैमरा पर्सन राहुल वर्मा के साथ मैं मनोचार, इंडिया न्यूज Agra.